हेलो बच्चों, मैं राकेश बत्रा। आप सबने ये फॉर्मूला तो पढ़ा ही हुआ है कि a plus B का whole square a square plus two A B plus B square होता है। इस फॉर्मूले का ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या है, ज्योमेट्रिकली ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, इसको आज की वीडियो के अंदर हम समझेंगे। जब मैं कहता हूं ए स्क्वायर तो इसका मतलब है मैं कह रहा हूं कि एक स्क्वायर है जिसकी साइड ए है और उसके एरिया की बात कर रहा हूं मैं। जब मैं कहता हूं ए स्क्वायर तो इसका मतलब area of square, area of square with side A, with side A. ऐसे ही बी स्क्वायर का मतलब क्या होगा कि एक स्क्वायर जिसकी साइड बी है उसका एरिया। अब ऐसे ही जब मैं कहता हूं ए इंटू बी तो मैं यूं कहता हूं एक रेक्टेंगल जिसकी लेंथ ए यूनिट है, ब्रेड्थ बी यूनिट है, इस रेक्टेंगल का एरिया हो जाएगा ए इंटू बी। तो मेरे पास यहां चार फिगर है। ये पहला, ये, ये एक स्क्वायर है जिसकी हर साइड ए है। इसी तरीके से ये एक स्क्वायर है जिसकी हर साइड बी है। इस स्क्वायर का एरिया हो गया ए स्क्वायर, इस स्क्वायर का एरिया हो गया बी स्क्वायर। दो रेक्टेंगल्स मैंने बना ली है जिसकी एक की ये साइड ए है और ये साइड बी है, तो इसका एरिया हो गया ए इंटू बी। अब मैंने दूसरी रेक्टेंगल वर्टिकल बनाई है, जानबूझ के वर्टिकल बनाई है, लेकिन बस फर्क क्या है, यहाँ लेंथ ए थी, यहाँ ब्रेड्थ ए है और लेंथ बी हो गई, एरिया इसका भी ए इंटू बी ही रहने वाला है। अगर मैं इन चारों को कंबाइन करूं, इन चारों को मैं कंबाइन कर दूं, इन चारों को मिलाकर के एक फिगर बनाऊं, तो देखता हूं कि मुझको क्या मिलता है। मैंने इसको यहां से ड्रैग किया, ड्रैग करके मैं इसको यहां पे रख रहा हूं, कंबाइन कर रहा हूं। इन द सेम वे मैं इसको यहां से ड्रैग कर रहा हूं और इसको मैं यहां यूं कंबाइन कर रहा हूं। चारों का एक फिगर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जब मैंने इन चारों को इस तरीके से कंबाइन किया तो मैं क्या देख रहा हूं, ये थोड़ा सा ऊपर नीचे आ रहा है, कोई बात नहीं, ये थोड़ा सा फर्क है, हल्का सा फर्क नजर आ रहा है। तो ये हमको क्या मिल रहा है, ये हमको मिल रहा है एक स्क्वायर, ये स्क्वायर, इसकी ये साइड, ये साइड आपको दिखाई दे रही है, ये ए प्लस बी है, ये भी बी है, तो इसका मतलब ये साइड भी ए प्लस बी है, ये साइड भी ए प्लस बी है, ये साइड भी ए प्लस बी है। तो मुझे एक स्क्वायर मिल रहा है जिसकी हर साइड ए प्लस बी है, तो स्क्वायर का एरिया हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर।
ऑल्सो ये स्क्वायर जिन फिगर से मिलकर के बना है उन चारों का एरिया कंबाइन करते हैं। ये एरिया हो गया ए स्क्वायर प्लस ये एरिया हो गया बी स्क्वायर प्लस ये वाली रेक्टेंगल का एरिया, इस रेक्टेंगल का एरिया हो गया ए इंटू बी। इसी तरीके से इस रेक्टेंगल का एरिया भी हो गया ए इंटू बी। अब चारों को कंबाइन किया तो मेरे पास टोटल एरिया आ गया A square plus two A B plus B square, यानी ए प्लस बी का whole square A square plus B square plus two A B. ये इसका Geometrical Proof है। उम्मीद करता हूं आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। जल्दी ही मैं एक और वीडियो लेकर के मिलता हूं आपको, जिसमें A plus B whole cube equal to A cube plus B cube plus three A B into A plus B का डेरिवेशन भी करेंगे। Thank you, thank you for watching the video.